श्री लंका और ऑस्ट्रेलिया के बीच दो मैचों की टेस्ट सीरीज का आकरी मुकाबला गाल में खेला गया। मैच के चौते देन श्री लंका के पूर्व कप्तान दनेश चांदिमाल ने शांदार बल्लेबाजी करते हुए 12 शतक जमाया। पहली पारी में इस शांदार पारी की बदोलत मेच बान ने 190 रंद की बड़त हासिल करने में कामयावी पाई। और उस्ट्रेलिया के खिलाब 12 शतक बनाने वाले चांदिमाल श्री लंका के पहले बल्लेबाज बन गए है। श्री लंका ने दूसरी पारी में प्रभाद जैसुरिया के 6 विकेट के दंपर और उस्ट्रेलिया को 151 रंद पर ओल आउट कर पारी और 49 रंद से जीत हासिल की। उस्ट्रेलिया के खिलाब चांदिमाल सबसे बड़ी टेस्ट पारी खेलने वाले श्री लंका के पहले बल्लेबाज बन गए। और वाइटर टेस्ट में पूर कप्तान कुमार संगकारा ने 192 रंद की पारी खेली जो अब तक की सबसे बड़ी पारी थी। चांदिमाल ने 12 चतक बनाकर यह रेकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। तो दोस्तों आपको यह जनकारी कैसे लगी प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताईए।